अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हेलो एवरिबडी स्वागत आपका मेरी यूट्यूब चैनल पर और आज मैं आपके लिए लेके हैं हुए कि इन्फरमेशन की काफी बच्चों के कमेंट आ रहे हैं कि आईटी एक रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा कब आएगा क्या रीजन है तो इन सारे सवालों का जवाब आप कोई सी वीडियो में मिल जाएगा कि क्या दिक्कत आ रही है कि रिजल्ट अभी तक नहीं आ रहा है क्योंकि पहले से काफी लेट हो चुका है हमारे पास यह इन्फरमेशन आई है इमेल के दवरा इसका यह देख लिजिए गवर्मेंट आफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ स्कि कि जो डेट है जब आया था वो 9 अक्टूबर 2019 को यह लेटर आया था और जिसमें आप देख सकते हैं यह सब्जेक्ट दिया गया है सभी आईटिये के लिए है सब्जेक्ट की अपलोडिंग प्रैक्टिकल और जो इंजिनिरिन ड्राइंग के जो मार्क्स हैं और समेस्टर सेकंड थर्ड फॉर्थ के जो मार्क्स हैं वो अभी तक कुछ आईटिये के दवारा अपलोड नहीं किये गये हैं जिसके कान रजल्ट में देरी आ रही है और जिनके एक्जाम हुई थे आपको पता जुलाई और अगस्त के रिकार्डिंग 2019 में प्रैक्टिकल और एक्जाम दोखे विदे और प्रॉम 227 2019 टू 98 2019 एंसीविटी एम इस पॉर्टल इज अपलोडिंग ओफ मार्क्स ऑफ रजल्ट प्रोसेसिंग और मतलब 227 2019 से 98 2019 को एंसीविटी एम इस पॉर्टल के दवारा अपलोड की गये थे मार्क्स को रजल्ट के लिए लेकिन कुछ एक कि आई टीए में अभी तक प्रैक्टिकल और इंजिनेरिंड ड्राइंग के मार्क्स जो हैं और स्टेड डायरेक्शन ऑफ स्टिल पेंडिंग है काफी स्टेट्स के अंदर अभी तक पेंडिंग मार्क्स हैं प्रैक्टिकल और इंजिनेरिंड ड्राइंग के और लास्ट डे आपका रिजल्ट आने की संभावना बनती है 20 से 25 अक्टोबर तक आने की संभावना है और इसी के अधार पर बता दूँ कि आपके रिजल्ट की देरी इस लेटर को देखते के परिणाम यही है कि आपके रिजल्ट आने की देरी सिर्फ आपके इंजिनिर ड्राइंग और प्रैक्टिकल के मार्क्स अप्लोड ना होने के करण आपके रिजल्ट में देरी आ रही है तो इसलिए आप ऐसी ही इंफोर्मेशन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल आईटी अपडेट्स वाइपर विए को सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन जरूर प्रैस कर दें ताकि हर जॉब रिलेटेड सूचना और ऐसी ही आईटी अपडेट्स आपको जल्द से